Hello friends, welcome in the tag Tech Auto Gyan में आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त हैरी। और दोस्तों आज मैं लेके आया हूं होंडा की तरफ से दो न्यूज़। पहली न्यूज़ है Honda Brio की और दूसरी न्यूज़ रहेगी Honda Civic जो कि नई लॉन्च होने जा रही है। तो शुरुआत करते हैं हम Honda Brio से। तो दोस्तों काफ़ी टाइम से हम ये देखने को, हमें सुनने को न्यूज़ कुछ लीक आउट्स मिल रहे थे कि शायद होंडा अपनी नेक्स्ट जनरेशन जो सेकंड जनरेशन Brio है उसे इंडिया में लॉन्च करेगा, जो कि ऑलरेडी काफ़ी कंट्रीज़ में लॉन्च हो चुकी है। लेकिन कंपनी ने करंट सिनेरियो, जो प्रीवियस ईयर सिनेरियो, उसको देखते हुए, उसे मद्देनज़र रखते हुए यह डिसीजन लिया है कि वो पहले तो सिनेरियो क्या है वो मैं आपको बताऊं। सिनेरियो ये है कि लास्ट ईयर जो बेस्ट सेलिंग कार थी वो एक सेडान थी, उसके बारे में मैं बाद में बात करूंगा। और इसी सिनेरियो को मद्देनज़र रखते हुए कंपनी ने ये ऐलान कर दिया है, ये क्लियर कर दिया है कि वो अपनी नेक्स्ट जनरेशन Brio इंडिया में लॉन्च नहीं कर रहे। काफ़ी लोग ये आइडिया लगा रहे थे, ये गैस कर रहे थे कि शायद Honda Brio में एक नया डीजल इंजन जो कि 3 सिलेंडर इंजन हो सकता था, वो शायद 1.2 लीटर डीजल इंजन प्रोवाइड करे। लेकिन यहाँ पे कंपनी ने बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि वो अपनी नेक्स्ट जनरेशन Brio इंडिया में लॉन्च नहीं कर रहे। और इसके साथ साथ एक और झटका दे दिया है कि होंडा की जो previous first generation Brio India में आ रही है उसकी सेल्स को भी डिसकंटिन्यू कर रहे हैं। तो अब डीलर्स का ये फोकस रहेगा कि जितने भी जो पीसेस पड़े हैं कार्स के, जो Brio के ऑलरेडी स्टॉक्स पड़े हैं, उनको क्लियर आउट करने की कोशिश करेंगे। तो बात करूं मैं Brio की, तो Brio इंडिया में 2011 सितंबर में लॉन्च हुई थी और अब तक के सेल्स फिगर को हम देखें तो ये अब तक सिर्फ 97,000 यूनिट्स ही बेच पाई है। अगर हम मारुति की किसी भी फेमस कार से इसको कंपेयर करें तो मारुति की कोई भी कार एक साल में ही एक लाख से ज़्यादा यूनिट्स सेल कर लेती है, लेकिन 8 साल के करियर में Brio 1 लाख का आंकड़ा पार नहीं कर पाई। तो इस चलते हुए डाउनफॉल को देखते हुए कंपनी ने Brio को डिसकंटिन्यू करने का फैसला ले लिया है। दूसरी खबर है हमारी होंडा की ही तरफ से, Honda Civic. काफ़ी जाना माना नाम, जानी मानी गाड़ी हमने देखी है चलती हुई, लेकिन अब एक नए अवतार में आएगी जो कि 10th generation Honda की Civic 1 या 2 मंथ में आपको शायद सड़कों पे चलती हुई देखने को मिल जाए। कुछ जो इसके यूनिट्स हैं जो कि डेमोज होते हैं वो हमें देखने को कहीं कहीं इंडिया में अलग अलग जगह पे ये देखने को मिले भी हैं। आप ये देख सकते हैं कि एक ZX जो कि टॉप वेरिएंट Honda Civic है, काफ़ी देखने में अच्छी लग रही है, जो कि ट्रायल में देखी गई है। इसके जो रियर एंड टेल लाइट्स हैं वो काफ़ी अच्छे हैं, स्पोर्टी हैं। इस गाड़ी में खासियत ये है कि आपको यहाँ पे सनरूफ का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे दो पेट्रोल इंजन के साथ गाड़ी लॉन्च हो सकती है और एक डीजल इंजन भी यहाँ पे आपको मिलेगा। ये कंफर्म नहीं है कि होंडा आपको यहाँ पे दो पेट्रोल इंजन प्रोवाइड करेगा ही करेगा। अगर हम बात करें जो करंट न्यूज़ हमें सुनने को मिल रही है तो वो है 1.5 लीटर टर्बोचार्ज इंजन, जो कि काफ़ी अच्छी पावर जनरेट कर रहा है, 180 bhp की पावर जनरेट कर रहा है और 240 न्यूटन मीटर टॉर्क आपको प्रोवाइड करेगा। अगर दूसरे इंजन की बात करें तो वो है 1.8 लीटर नेचुरली एस्पायरेटेड इंजन है, जो कि 139 bhp की पावर जनरेट करेगा और 174 न्यूटन मीटर टॉर्क यहाँ पे आपको देगा। थर्ड इंजन है यहाँ पे डीजल इंजन, वो कि 1.6 लीटर डीजल इंजन है, काफ़ी बेहतर पावर जनरेट कर रहा है, 198 bhp की पावर जनरेट कर रहा है और यहाँ पे 300 न्यूटन मीटर टॉर्क की पावर आपको प्रोवाइड करेगा, जो कि काफ़ी बेहतर इंजन यहाँ पे देखने को लग रहा है। अपने राइवल्स को पूरी की पूरी टक्कर देने की ये कोशिश करेगा। होंडा का जो अब माइंड सेटअप है वही पुराने वाला दोबारा से शिफ्ट हो रहा है कि होंडा कभी जानी जाती थी अपने काम से, अपने सेगमेंट की वजह से, लेकिन होंडा ने पिछले कुछ सालों में ब्रियो को एक हैचबैक के सेगमेंट में इंडिया में लॉन्च किया और ये देखने की कोशिश की कि अगर एक लोअर सेगमेंट भी इंडिया में होंडा सेल करे तो उसका रिस्पॉन्स कैसा रहता है। लेकिन फ़िलहाल जो अब एंट्री लेवल सेगमेंट है वो होंडा के पास अब एक ही गाड़ी बची है और वो है सेडान और वो है अमेज़। मतलब एक सेडान अब एंट्री लेवल गाड़ी जो कि होंडा सेल करेगा, ब्रियो पूरी तरह से डिसकंटिन्यू हो रही है। तो आज के ये दोनों न्यूज़ आपको कैसे लगे? वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.